गुड मॉर्निंग बच्चों, मैं आपकी कक्षा पाँच की Hindi पाठ्य पुस्तक Hindi वैभव का प्रथम अध्याय पढ़ा रही हूँ, जो कि एक कविता है और इसके लेखक बाल स्वरूप राही जी हैं। प्रस्तुत कविता में बच्चों के उत्साह व देश प्रेम को वर्णित करती है ये कविता। यह कविता जो है बच्चों के उत्साह व देश प्रेम को वर्णित करती है। बच्चे देश का भविष्य कैसे बनाना चाहते हैं, यही इसका सार है। जब हम हम जब होंगे बड़े देखना, ऐसा नहीं रहेगा देश। अब भी कुछ लोगों के दिल में नफरत अधिक प्यार है कम। हम जब होंगे बड़े घृणा का नाम मिटा कर लेंगे दम। बच्चे कह रहे हैं कि जब हम बड़े होंगे तो देखना ये देश जैसा आज है वैसा नहीं रहेगा। आज लोगों के दिलों में नफ़रत अधिक है और प्यार बहुत कम है। घृणा का स्थान ज़्यादा है और प्यार बहुत ही कम है। इन सबको हम मिटाकर ही दम लेंगे। हिंसा के विषमय प्रभाव में, हिंसा के विषमय प्रभाव में कब तक और बहेगा देश। ये हिंसा, मार काट, ये गलत चीज़ों से कब तक हमारा देश जूझता रहेगा। भ्रष्टाचार जमाखोरी की आदत बड़ी पुरानी है। भ्रष्टाचार और जमाखोरी की, रिश्वत की या गलत कामों की आदत हमारे देश को बहुत पुरानी है। ये कुरीतियाँ मिटा हमें तो नई चेतना लानी है। ये कुरीतियाँ या ये सारी जितनी भी गलत आदतें हैं, गलत रीति रिवाज हैं, उन्हें मिटाकर हमें नई चेतना लानी है, एक नई दिशा लानी है या एक नया सवेरा लाना है। एक घरौंदे जैसा आखिर कितना और ढहेगा देश। एक घरौंदा यानी मिट्टी का बना हुआ घर, घरौंदा। जिस प्रकार से एक मिट्टी का घरौंदा जो है ढह जाता है ज़रा से ही उसमें, उसी तरह से हमारा देश और अब ज़्यादा नहीं ढहेगा। इसकी बागडोर हाथों में ज़रा हमारे आने दो। इसकी बागडोर हमारे हाथों में ज़रा आने दो, यानी हमें इसे देश को चलाने दो। थोड़ा सा बस पाँव हमारा जीवन में टिक जाने दो। हम थोड़ी सी मेहनत कर लें, थोड़ा सा कर्म कर लें तो फिर देखना आगे।
हम खाते हैं शपथ, दुर्दशा कोई नहीं सहेगा देश। हम यह शपथ शपथ खाते हैं, मतलब हम यह प्रण करते हैं कि इस तरह की दुर्दशा, इस तरह की गलत चीज़ें हमारा देश नहीं सहेगा। हम भारत का झंडा हेमगिरी से ऊंचा फहरा देंगे। हम भारत का झंडा हेमगिरी यानी हिमाचल हिमालय पर्वत से भी ऊपर फहरा देंगे। रेगिस्तान बंजरों तक में हरियाली लहरा देंगे। रेगिस्तान और बंजर भूमि में भी हम हरियाली लहरा देंगे। घोर अभावों की ज्वाला में कल नहीं दहकने कल नहीं दहकेगा देश। घोर अभावों की ज्वाला में मीन्स गलत चीज़ों के अभाव में हमारा या गलत चीज़ों की आग में हमारा देश अब नहीं दहकेगा, यानी नहीं जलेगा। बच्चों, इस कविता में कठिन शब्द अर्थ हैं जो कि आपको याद करने हैं, जैसे कि नफरत मीन्स घृणा।